पेमेंट प्रूफ आपको लाइव दिखाया जा रहा है, तो आपके सामने सारा कुछ यहाँ पे देख लो मेरे। इसके एड्स भी आपको ऐसे ही शो होते हैं जैसे गूगल एडसेंस के ऐड है। देखो यहाँ पे जैसे गूगल एडसेंस के एड्स आपको शो हो रहे हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करके भी दिखा दूँ, देखो यहाँ पे ये भी एक ऐड आया, ये भी जैसे गूगल एडसेंस का ऐड है। यहाँ पे अगर किसी पोस्ट को ओपन करके आपको दिखा दूँ, देखो यहाँ भी आपको विग्नेट ऐड जैसे गूगल एडसेंस का ऐड, देखो एड्स बाय गूगल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं उसी तरह से आपको गूगल एडसेंस की तरह से ही इसके भी एड्स डिस्प्ले होते हैं। यहाँ पे देखो अगेन आ गया एड्स बाय गूगल, जैसे गूगल एडसेंस के एड्स आपको मिलते हैं। सेम एज इट इज आपको देखो यहाँ भी एड्स देखने को मिल रहे हैं और साइड पे भी आपको ये एड्स देखने को मिल रहे हैं। इसी तरह से आप लोगों को इसके भी एड्स देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे अगर दिखा दो कि कितनी पोस्ट के ऊपर इसका अप्रूवल मुझे देखने को मिला, तो देखो यहाँ पे सिर्फ मेरी टेन पोस्ट है, दस पोस्टों के ऊपर ही
डेली का आप भी ten, twenty dollar, fifty dollar तक अर्न कर सकते हो अगर आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आ रहा है, चाहे सोशल मीडिया से आ रही है या कहीं से भी आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आ रहा है, आप लोग अर्निंग कर सकते हो इस ad network को यूज़ करते हुए। इस ad network के ऊपर जो एड्स आपको देखने को मिलता है वो गूगल एडसेंस के ही एड्स होते हैं, लेकिन ये गूगल एडसेंस का पर्सनल ad network नहीं है, एक और ad network है। इस ad network को यूज़ करके आप गूगल एडसेंस के एड्स को अपनी वेबसाइट पे यूज़ कर सकते हो और उसके थ्रू अर्निंग कर सकते हो। तो चलो यार इसके ऊपर कंप्लीट रिव्यू करते हैं, आपको दिखाते हैं कैसे आप लोगों ने इस गूगल एडसेंस के लिए ये अप्रूवल लेना। सपोज यार समझ लो ये भी एक गूगल एडसेंस ही है, अर्निंग भी इस पे आपको अच्छी खासी होती है, एड्स भी गूगल एडसेंस के ही मिलते हैं, लेकिन ये गूगल एडसेंस नहीं है, एक ad network है। जैसे गूगल एडसेंस भी ad network है, उसी तरह ये भी ad network है। जैसे एड्सटेरा, एड्स फ्लाई, इस तरह बहुत से एड्स नेटवर्क आपने देखे होंगे, ये भी उन्हीं तरह का ad network है, लेकिन ये सबसे बेस्ट है मेरी नज़र में, क्योंकि ये गूगल एडसेंस के पर्सनल एड्स आपको प्रोवाइड करता है। वो एड्स गूगल एडसेंस के ही एड्स होते हैं। तो चलो यार इसको इंप्लीमेंट कैसे करना है, इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, इसका अप्रूवल आपको कैसे मिलेगा, एक एक चीज़ आपको वीडियो में बताने लगो। चाहे आप लोग वर्डप्रेस यूज़ कर रहे हो, चाहे ब्लॉगर प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हो, फ्री की वेबसाइट, उस पर भी आप ले सकते हो। कैसे अप्रूवल लेना है, कैसे अप्लाई करना है, वीडियो में आपको दिखाने लगो। प्रैक्टिकली चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक ही बात कहूँगा जो अपनी हर वीडियो में आपसे कहता हूँ, चैनल पे पहली दफ़ा आए हो तो अभी कभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में अपने बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक आ सके। इस सब्सक्राइब के बटन को चाहे तोड़ो, चाहे फोड़ दो या फिर आग ही लगा दो, मुझे कोई इशू नहीं, चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। जल्दी से भाई के फिफ्टी के सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दो। तो चलो यार कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं।
Ladies and gentlemen.
तो यार जैसे ही आप Foremedia डॉट नेट के ऊपर आ जाते हो, अपना अकाउंट बना लेते हो, यहाँ पे आपको चार स्टेप्स को कंप्लीट करना पड़ता है। वो कौन कौन से है? फर्स्ट स्टेप है गेटिंग स्टार्टेड। जब आप इस पे आते हो तो यहाँ पे आपको देखो चार चीज़ें फॉलो करनी पड़ती है। यहाँ भी Ads dot T S T setup करना पड़ता है, कोड एंटर करना पड़ता है, उसके बाद एनालिटिक्स सेटअप करना पड़ता है, उसके बाद फ़ोन नंबर ऐड करना पड़ता है, देन वैलिडेशन टाइम आपको सेट करना पड़ता है। वो कैसे करना पड़ता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप लोगों ने आ जाना है Foremedia डॉट नेट के ऊपर, यहाँ पे आप लोगों ने साइन अप कर लेना है, फर्स्ट नेम देना है, सेकंड नेम, आपने अपना ईमेल एंटर करना है, पासवर्ड एंटर करना है, कंफर्म पासवर्ड करके नेक्स्ट के बटन पे प्रेस करना है। सिंपल इतना काम करने के बाद आपका अकाउंट बन जाएगा। तो मैं यहाँ पे लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ क्योंकि मेरा अकाउंट यहाँ पे बना हुआ है। यहाँ लॉगिन करने के बाद आपको इन स्टेप्स को कंप्लीट करना पड़ता है। उसके लिए देखो, अगर आप ब्लॉगर प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हो, गेट एड्स डॉट टी पे प्रेस करना, ये कोड आ जाएगा। कॉपी कोड स्निपेस्ट के बटन पे प्रेस करना, ये कोड कॉपी हो जाएगा। उसके बाद ब्लॉगर के ऊपर जाना, वर्डप्रेस का भी आपको बताता हूँ, पहले ब्लॉगर का सीख लो। ये देखो एड्स डॉट टी वाला ना, तो यहाँ पे आके अपने सेटिंग्स के अंदर आ जाना है और स्क्रॉल डाउन करते जाना है, स्क्रॉल डाउन करते जाना है और यहाँ पे देखो आपको आपका मोनेटाइजेशन फीचर मिलेगा एड्स डॉट टी एस टी, इसे एनेबल करना है आपने। एनेबल करने के बाद देखो custom ads dot T S T है, यहाँ पर आके पेस्ट कर देना है। तो पेस्ट करने के बाद सेव के बटन में प्रेस आप लोगों ने कर देना है। इतना काम करने के बाद आप लोगों ने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो उसके बाद आप लोगों ने आ जाना है यहाँ पे Foremedia पे, इसे क्लोज करना है। यहाँ से सेकंड स्टेप है एनालिटिक्स सेटअप, यहाँ पे प्रेस करना है। एक लाइन का कोड है, इसे भी कॉपी कर लेना है। अब इसे अपने हेड टैग के नीचे पेस्ट करना है, वो कैसे करना है, ब्लॉगर पे आ जाना है। यहाँ आने के बाद देखो थीम है, थीम के ऊपर आ जाओ। यहाँ ड्रॉप डाउन बटन पे प्रेस किया और एडिट एच टी एम एल के बटन पे प्रेस किया। यहाँ प्रेस करने के बाद देखो हेड टैग है, इसके नीचे एंटर किया और यहाँ पे पेस्ट करके इसे एज इट इज सेव कर दिया। इतना काम करने के बाद आप लोगों का काम यहाँ पे टू स्टेप पूरे हो गए। देन थर्ड स्टेप अपना फ़ोन नंबर ऐड करो, ये भी ग्रीन हो जाएगा, चारों को ग्रीन करना है। तो उसके बाद 72 आवर्स तक यानी कि चार दिन के अंदर अंदर आपकी साइट मोनेटाइज हो जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा चार दिन के अंदर, लेकिन ये लेकिन ये 24 घंटे के अंदर अंदर ज़्यादातर मोनेटाइज हो जाती है। आपने इतना वेट करना है। इसको वर्डप्रेस पे कैसे इंस्टॉल करना है उससे पहले मैं आपको बता दूं, चैनल पे पहली दफ़ा आए हो अभी कभी चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करके ऑल के बटन पे प्रेस कर दो ताकि नेक्स्ट वीडियोस भी आप तक आ सके। उसके बाद आप लोगों ने आ जाना है अपने वर्डप्रेस के ऊपर। यहाँ पे दो प्लगइन्स आप लोगों ने इंस्टॉल करना है। पहला है custom C S S and J S, इसको इंस्टॉल करने के बाद एक्टिवेट कर लेना है। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे ऐड HTML कोड पे प्रेस करना है, तो इस तरह से एक टैब आपके सामने आ जाएगा। जब ये टैब आपके सामने आएगा, यहाँ पे अपना टाइटल रख लेना है, तो मैंने Foremedia कोड रख लिया है। तो यहाँ पे आ जाना है आप लोगों ने Foremedia के ऊपर। यहाँ देखो एनालिटिक्स सेटअप है, यहाँ पे प्रेस किया, इस कोड को यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पे आके पेस्ट करके इसे अपडेट कर दिया। मैंने पहले से कर रखा है, यहाँ आपने देख लेना है कि आपने हेडर को सिलेक्ट करके रखना है, ठीक है। इतना काम करने के बाद आप लोगों ने ये वाला कोड ले लेना, दोबारा से इसे क्लोज किया और ads dot T S T setup को यहाँ पे किया कॉपी।
इसी तरह से आपने दूसरा प्लगइन इंस्टॉल करने के बाद इसे भी ऐड कर लेना, ठीक है। इतना काम करने के बाद आपने क्लोज कर देना और यहाँ पे वेट करना है जैसे ब्लॉगर पे करते हो। इतना काम करने के बाद आपके यहाँ पे सेकंड स्टेप एनेबल हो जाएगा Foremedia, ठीक है। ये जो ऊपर Foremedia लिखा हुआ है, आप लोगों ने क्या काम करना है, Foremedia पे प्रेस करना है। यहाँ पे आपको आपकी अर्निंग शो होगी, जितनी अर्निंग हुई, जितने विजिटर्स आए, सारा कुछ आपको यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे आपको शो हो रहा है टुडे की अर्निंग मेरी 101 इंप्रेशन के ऊपर ही 2.57 डॉलर है, यानी कि अगर ट्रैफिक ज़्यादा अच्छी कंट्री से आ रहा है, यूनाइटेड स्टेट वगैरह से आ रहा है तो ज़्यादा अर्निंग होगी। उसके बाद देखो यस्टरडे अर्निंग लास्ट सेवन डेज की 23 डॉलर है। दिस मंथ इस महीने की अर्निंग जो है मेरी 300 डॉलर है यहाँ पे, ठीक है, Foremedia डॉट नेट की। उसके बाद अगर लास्ट मंथ की बात करें तो हंड्रेड डॉलर अर्निंग थी, इस मंथ ज़्यादा हो गई है, ज़्यादा ट्रैफिक आया होगा तो ज़्यादा अर्निंग हो गई। ये अब देखिए दिस मंथ की भी यहाँ पे तीन सौ डॉलर शो हो रही है। उसके बाद देखो नीचे आपको यहाँ पे सारा क्राइटेरिया शो हो रहा है, यस्टरडे पेज व्यूज कितने आए, यस्टरडे विजिटर कितने आए, पेज व्यूज कितने आए, टोटल यूनिक विजिटर कितने थे और नेटिव अर्निंग कितनी है, एड रिवेन्यू कितना है, आरटीबी रिवेन्यू कितना है और पेज रिवेन्यू कितना है, ठीक है। ये सारा टोटल आपको यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद नीचे करके अगर आपको दिखाओ रिवेन्यू पर कंट्री के कौन सी कंट्री पे ज्यादा रिवेन्यू देखने को मिलता है, जर्मनी का रिवेन्यू सबसे ज्यादा होता है। उसके बाद आपको विजिटर्स का यहाँ पे पता चल जाता है कि कौन सी कंट्री से आपका विजिटर आ रहा है और ब्राउजर यूजेज का पता चल जाता है कौन कौन से ब्राउजर से। इसके बाद बिजनेस मैनेजर की सेटिंग आती है, तो अगर हम बिजनेस मैनेजर के ऊपर आते हैं तो इसमें आपको क्या-क्या देखने को मिलता है वो दिखा दूं। यहाँ पे आपको एड्स के कोड देखने को मिलते हैं, आप यहाँ पे अपने आप भी मैनुअली भी ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर आप ऑटो ऐड लगाते हो तो वो सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए, आपको कुछ भी करना नहीं पड़ता, ये कोड कहीं भी आपको पुट करने नहीं पड़ते, एक दफ़ा वेबसाइट पे लगा दिए तो आपकी वेबसाइट पे टोटल ऐड रन हो जाते हैं, ऑटो ऐड ही रन हो जाते हैं। तो आपको ये सारा काम करने की ज़रूरत नहीं है, मैनुअली कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हो ज़्यादा से ज़्यादा एड्स को शो करवाना तो मैनुअली इन एड्स को भी जाके लगा सकते हो, जैसे आप गूगल एडसेंस के एड्स को यूज़ करते हो। तो मैं आपको यही कहूँगा, रिकमेंड यही करूँगा कि आप ऑटो एड्स को ही लगाओ, जैसे मैंने पहले आपको सेटिंग बता दी, आपने उन्हीं सेटिंग्स को फॉलो करना है। इसके बाद बात करते हैं एडिशनल सेटिंग्स की। यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आके एडिशनल सेटिंग्स को अगर आप ऑन करके रखते हो तो वो सबसे बेस्ट है आपके लिए, क्योंकि ऑटोमेटिकली जो आपके एड्स है इसी से रन होते हैं। तो सभी को आपने तीनों के तीनों को ही अलो करके रखना है। अगर मैनुअली ऐड लगाना है तो यहाँ से, यहाँ पे अगर आके मैं पेमेंट का मेथड आपको बता दूं कि पेमेंट आपको किस तरह विड्रॉ होती है, कहाँ कहाँ पे विड्रॉ हो सकती है, तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे पेपाल ऐड कर रखा है, तो आप यहाँ पे एडिशनल पेमेंट मेथड भी ऐड कर सकते हो। पेपाल सबसे ईजी रहता है तो इसलिए मैंने पेपाल को ऐड किया है। आप दूसरे मेथड भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ऐड पेमेंट के बटन पे प्रेस करो, अभी यहाँ पे दो पेमेंट मेथड है, एक है बैंक ट्रांसफर, दूसरा पेपाल। देखो बैंक भी ऐड करना चाहो यहाँ पे अपना बैंक ऐड कर दो, पेपाल ऐड करना चाहो पेपाल कर दो। पेपाल इजी है, मैंने इसलिए किया हुआ है। अगर आपका पेपाल नहीं है तो बैंक ट्रांसफर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर पाकिस्तान से या किसी और भी कंट्री से हो तो कुछ ही दिनों के अंदर यहाँ पे पेनियर का भी पेमेंट मेथड आने वाला है जो कि पाकिस्तान में अवेलेबल है और बाकी बहुत सी कंट्रीज में भी अवेलेबल है। अगर आप पेनियर पेमेंट मेथड भी यूज करना चाहते हो तो यार विद इन वन मंथ यहाँ पे पेनियर का पेमेंट मेथड भी आ ही जाएगा, तो आप उसे भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। उसके बाद पेमेंट हिस्ट्री अगर आपको दिखा दो कि मैंने कितना विड्रॉ ले लिया यहाँ से, तो यहाँ पे आके आप देख सकते हो कि विड्रॉ मैंने यहाँ पे कितना ले लिया है। हर मंथ की 15 डेट को ये पेमेंट आपको इशू करते हैं, आपके बैंक अकाउंट में पेपाल में आ जाती है। अगर पेओनियर होगा तो पेओनियर में भी आ जाएगी 15 को, ठीक है, एवरी मंथ की 15 को। यहाँ पे देख लो मेरी पेमेंट यहाँ पे विड्रॉ हो चुकी है, फेब की यहाँ पे इनवॉइस आ चुकी है, फेब की पेमेंट मुझे रिसीव हो चुकी है। उसके बाद देख लो आपकी इनवॉइस हंड्रेड डॉलर की मेरी फेब की पेमेंट थी, मार्च की पेमेंट जो अभी तक मुझे रिसीव नहीं हुई, मई की 15 को रिसीव हो गई, किसी इशू की वजह से ये रिलीज़ नहीं हुई, तो टेंशन नहीं लेनी, आपको रिलीज़ होगी, हर मंथ आपको पेमेंट मिलेगी, ठीक है। मैंने इस पर ध्यान भी नहीं था दिया तो मैंने रिलीज़ नहीं करवाई, आप करवा सकते हो। तो देखो फर्स्ट पेमेंट मुझे मिल चुकी है, उसके बाद मार्च की और अप्रैल की पेमेंट मुझे मई में मिलेगी, यानी मई में मुझे फोर हंड्रेड डॉलर का विड्रॉ मिलेगा, क्योंकि हंड्रेड डॉलर का मैंने नहीं था लिया मार्च का। अप्रैल और मार्च का मुझे मई में विड्रॉ मिलेगा, जैसे गूगल एडसेंस पे मिलता है, यानी नेक्स्ट मंथ आपको विड्रॉ देखने को मिलता है, उसी तरह इसका भी विड्रॉ मिलेगा। पेमेंट प्रूफ आपको लाइव दिखाया जा रहा है, तो आपके सामने सारा कुछ यहाँ पे देख लो। मेरे पेपाल अकाउंट के ऊपर आई थी पेमेंट अप्रैल टेन को, ठीक है।
आई होप यार आपने वीडियो को पूरा देखा, एंजॉय भी किया, ad network को अप्लाई करके अपनी साइट पे अप्लाई भी कर दिया। एक दो दिन के अंदर अंदर आपको इसका अप्रूवल भी मिल जाएगा और आपकी अर्निंग भी स्टार्ट हो जाएगी। एवरी मंथ आप लोग यहाँ से अर्निंग विड्रॉ करवा सकते हो। एवरी मंथ की 15 डेट को आप लोग अर्निंग विड्रॉ ले सकते हो, पेपाल पे भी ले सकते हो, अपने बैंक ट्रांसफ़र पे भी, अपने बैंक के ऊपर भी पेमेंट ले सकते हो। कुछ दिन के अंदर इस पे पियोनियर का ऑप्शन भी आ जाएगा जो कि पाकिस्तान में भी अवेलेबल है। बहुत इजी मेथड है, पियोनियर के थ्रू आप जैज़ कैश पे भी वीडियो ले सकोगे। तो चलो यार इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि आपका एक लाइक मोटिवेट करता है मुझे इस तरह की नई नई वीडियोस लेके आने के लिए। चैनल पे पहली दफ़ा आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहो जाके वहाँ भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टा पे फॉलो करना चाहो इंस्टाग्राम का लिंक भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, यहाँ साइड पर भी आपको यूज़र नेम शो हो रहा है, जाके फॉलो कर सकते हो।